Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में Discuss करेंगे swash plate axial piston pump के बारे में कि ये क्या होता है, इसका यूजेस के बारे में, इसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में, आखिर में कैसे बना होता है, कौन कौन पार्ट और कंपोनेंट का नाम होता है, और फाइनली जानेंगे हम इसका वर्किंग के बारे में, आखिर में ये काम कैसे करता है। स्टूडेंट अगर चैनल में नहीं आए हुए हैं तो चैनल को जरूर कर लीजिए सब्सक्राइब, हो सके तो वीडियो कर दीजिए लाइक। चलिए स्टूडेंट सबसे पहले समझते हैं क्या कि swash plate axial piston pump क्या होता है, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपको समझना होगा कि स्वेश प्लेट मीन्स क्या होता है। स्वेश प्लेट मीन्स कहने का मतलब है ये हम जो पंप के अंदर एक तरह का स्वेश प्लेट का यूज करते हैं, इसी कारण इसे एक तरह का हम लोग swash plate axial piston pump कहते हैं, ठीक है। और स्वेश प्लेट मीन्स कहने का मतलब है एक तरह का स्लैंग डिश होता है, जिसको एक तरह का तिरछी आकार का एक सर्कुलर डिश होता है। और एक्सियल मीन्स कहने का मतलब यहाँ पे धुरी हो गई, मीन्स जो यहाँ पे स्वेश प्लेट जो यहाँ पे वर्क करती है एक सीधी आकार की धुरी पे वर्क करती है और उसके ऊपर हमारा पिस्टन भी वर्क करता है, रिसिप्रोकेट करता है, उसके बाद पंपिंग करता है। इसी कारण इसे एक तरह का हम लोग swash plate axial piston pump कहते हैं। और swash plate axial piston pump को एक तरह का Straight axis piston pump भी कह सकते हैं, ठीक है। ये दोनों एक जैसा ही होता है, दोनों का नाम एक ही होता है। अगर आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछता है कि Straight axis piston pump किसे कहते हैं तो आपको यही आंसर लिखनी है, ठीक है। अगर स्वेश प्लेट का भी पूछेगा तो आपको यही आंसर लिखनी है, ठीक। चलिए स्टूडेंट इसे हम लोग थोड़ा एक्सप्लेनेशन से समझ लेते हैं आखिर में swash plate axial piston pump क्या होता है। यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट पे लिखी हुई गया है कि swash plate axial piston pump is a pump. Means कहने का मतलब ये एक तरह का पंप होता है, जैसे नॉर्मल पंप वर्किंग करता है उसी तरह यहाँ पे हमारा swash plate axial piston pump यहाँ पे वर्किंग करता है। लेकिन इसमें जो वर्किंग होती है मीन्स एक जगह से दूसरी जगह फ्लूइड को यहाँ पे ट्रांसफर की जाती है, इसमें पिस्टन के सहयोग से की जाती है। नीचे पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि in swash plate axial piston pump the cylinder block and drive shaft are on the same center line and the piston reciprocate parallel to drive shaft then its pumping fluid. इस कहने का मतलब है ये जो नज़र आ रही है पंप, इसके अंदर क्या होती है, ये जो हरे रंग की जो नज़र आ रही है एक तरह का इस सिलेंडर ब्लॉक कहते हैं, और ये शाफ्ट को एक तरह का हम लोग ड्राइव शाफ्ट कहते हैं। ये जो फिट होती है इसकी जो यहाँ पे जो धुरी होती है मीन्स एक्सिस होती है बिल्कुल सीधी होती है और दोनों का सेम धुरी होती है। मीन्स एक तरह का सेंटर जो इसकी लाइन होती है एकदम सेम होती है। शाफ्ट है, इस शाफ्ट के जस्ट इसके पैरेलल में लगी होती है हमारा पिस्टन। ये जो नजर आ रही है पिस्टन है, इसकी पिस्टन रॉड है। तो ये क्या काम करती है कि जब ये इसके जस्ट इसके पैरेलल लगी होती है, ठीक है, पैरेलल लगने के कारण यहाँ पर रेसिप्रोकेट करती है और सक करके यहाँ पर डिस्चार्ज कर देती है, ठीक है। लेकिन ये रोटेशन करती है, ठीक है, ये ऐसे ऐसे रोटेशन करती है तभी आके ये वहाँ पे वर्किंग होती है, ठीक है। लिखी हुई क्या है कि the piston suck in fluid during half a revolution and push fluid out during the other half. Means कहने का मतलब है ये पंपिंग में क्या होती है, ये पंपिंग कैसे करती है, यहाँ पे फ्लूइड को कैसे एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करती है। मीन्स इसके अंदर जो पिस्टन यहाँ पे वर्क करती है, ये मतलब कहने का मतलब इसके अंदर जो पिस्टन जो वर्किंग करती है, जब यहाँ पे एक तीन सौ साठ डिग्री पर रोटेशन करती है तो सक करके डिस्चार्ज कर देती है, ठीक है। मीन्स हाफ जब रोटेशन करती है 180 डिग्री पे तो ये क्या काम करती है, यहाँ पे लिक्विड को सक कर लेती है और बाकी के 180 डिग्री जब वापस रोटेशन करती है तो यहाँ पे डिस्चार्ज कर देती है, ठीक है। तो कुछ ऐसा वर्क करता है, मीन्स 360 डिग्री पे सक करके यहाँ पे डिस्चार्ज करने का काम करती है और ये कंटिन्यू ऐसा वर्क करता है, ठीक है। कि जैसे इसके यूजेस की अगर हम बात करते हैं कि swash plate axial piston pump का आखिर में यूज कहाँ पे होता है, तो इसका अधिकतर हम लोग पंपिंग करने के लिए कोई भी लिक्विड को, कोई भी फ्लूइड को यहाँ पे इसका यूज करते हैं। आखिर में कहाँ पे ये पंपिंग करता है, चाहे कहाँ भी कोई भी लिक्विड को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करता है, यहाँ पे ऑटोमोबाइल एयर कंडीशन सिस्टम में ये पंपिंग का यूज किया जाता है। फिर हाइड्रोलिक मोटर में भी इसका यूज किया जाता है, क्योंकि ये क्वांटिटी के हिसाब से एक लिक्विड को यहाँ पे ट्रांसफर करती है। मीन्स एक तरह का पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप भी इसे कह सकते हैं। एक फिक्स अमाउंट ऑफ लिक्विड को ट्रांसफर करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। जितनी क्वांटिटी में हम लिक्विड को एक जगह से दूसरी का ट्रांसफर करनी होती है हाइड्रोलिक मोटर में, उतनी क्वांटिटी के साथ ये लिक्विड को एक्यूरेसी के साथ वहाँ पे ट्रांसफर करती है, ठीक है। इसका यूज हम लोग हाइड्रोलिक कंप्रेसर में भी यूज किया जाता है, मीन्स वहाँ पर भी यहाँ अच्छी तरह से वर्किंग करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है, ठीक है। अब हम समझते हैं इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में, आखिर में कैसे बना होता है। देखिए सबसे पहले क्या होती है, नजर आ रही है एक तरह का इसे पंप केसिंग बोलते हैं, जो एक तरह का पूरी तरह से ये सिलेंड्रिकल आकार में होती है, ठीक है। बात क्या होती है, यहाँ पे एक तरह का हम शाफ्ट का यूज करते हैं, जो अदर जो कंपोनेंट जो मैकेनिज्म यहाँ पे यूज करेंगे उसके आगे जस्ट उसके पैरेलल होती है, ठीक है। तो ये हमारा एक तरह का ड्राइव शाफ्ट बोलेंगे, जो इसके आगे में हम अटैचमेंट करते हैं हमारे शाफ्ट के साथ, ये जो नजर आ रही है ये चीज़ को क्या बोलते हैं, स्वेप प्लेट कहा जाता है। इसी के आधार पर हमारा पंपिंग यहाँ पे वर्किंग करता है, इसी कारण यहाँ पे इसे एक तरह का स्वेप प्लेट कहते हैं, ठीक है। मीन्स एक तिरछी आकार की यहाँ पे एक सर्कुलर डिश होती है, ठीक है। तो ये ये जो डिस्क होती है नॉन रोटेटिंग होती है, मीन्स ये जो स्वेप प्लेट होती है ये रोटेशन नहीं करती है, ये शाफ्ट इसके जस्ट एक तो होलो में बनी होती है, ये शाफ्ट सिर्फ रोटेशन करती है, आगे की हम मेम्ब्रेन को रोटेशन कराती है, ये सिर्फ अपने जगह पर अस्थिर होती है हमारा स्वेप प्लेट, ठीक है। इसके बाद हम क्या यूज करते हैं, ये स्वेप प्लेट के बाद ये नजर आ रही है आपके सामने, ये चीज़ को क्या बोलते हैं, रोटेटिंग सिलेंडर ब्लॉक कहते हैं, जो हरे रंग के जो नजर आ रही है, ठीक है। इसी के अंदर हम पिस्टन का यूज करते हैं और इसी के अंदर हमारा जितने भी वर्किंग करने के जो सेक्शन होती है इसी के अंदर होती है, ठीक है। तो ये हमारा एक तरह का क्या है, रोटेटिंग सिलेंडर ब्लॉक इसे कहेंगे, मीन्स ये रोटेटिंग करती है, ठीक है। और इसे एक तरह का रोटेटिंग बैरल भी इसे हम कह सकते हैं, ठीक है। और इसके अंदर क्या होती है, हम इसके अंदर एक तरह का यूज करते हैं, ये जो नजर आ रही है एक तरह का पिस्टन चैम्बर इसे बोलते हैं। ये जो नजर आ रही है इस, इस चीज को क्या बोलेंगे, यहाँ पे पिस्टन चैम्बर होते हैं। ये मीन्स एक कहने का मतलब है इसके अंदर जो हम पिस्टन का जो यूज करते हैं कम से कम सिक्स से लेकर ट्वेल्व यहाँ पिस्टन का यूज किया जाता है। हम सिर्फ आपको एग्जाम्पल के तौर पर दिखाने के लिए यहाँ पे दो पिस्टन का यूज करके दिखाया है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरी चारों तरफ से यहाँ पिस्टन लगी होती है, देख सकते हैं कुछ ऐसा नजर आ रही है आपके सामने, तो ये चारों तरफ से इसके अंदर पिस्टन लगी होती है, ठीक है। तो ये एक तरह का पिस्टन चैम्बर है और पिस्टन चैम्बर के अंदर हम यूज करते हैं एक तरह का, ये पिस्टन चैम्बर के अंदर एक तरह का पिस्टन का यूज किया जाता है। ये हमारा पिस्टन है, अब ये हमारा पिस्टन रड है और यहाँ जो अटैचमेंट की जाती है हमारा स्वेप प्लेट में अटैचमेंट की जाती है। और यहाँ पे एक तरह का अटैचमेंट करने के बाद ये चीज़ को क्या बोलते हैं, यहाँ पे शू प्लेट कहते हैं। शू प्लेट कहने का मतलब है क्या कि ये काम कहाँ करती है, एक तरह का इसके जूते के आकार की बनी होती है और इसके साथ स्लिप करती है। और यहाँ पे एक तरह का स्लीपर का यूज किया जाता है, जो गोल रंग की नजर आ रही है आपके सामने, ये चीज़ को यहाँ पर स्लीपर कहते हैं। मीन्स एक तरह काफ़ी स्मूथ होती है क्या पिस्टन इसके ऊपर ऐसे ऐसे रोटेशन करती है काफ़ी स्मूथली, ठीक है। और स्वेप प्लेट सिर्फ स्थिर रहती है, इसी के ऊपर स्मूथली यहाँ पे वर्क करता है। तो हमारा यहाँ रोटेटिंग जो सिलेंडर यहाँ पे रोटेशन करता है तब, ठीक है। अब क्या होती है, ये जो सिलेंडर नजर आ रही है आपके सामने रोटेटिंग सिलेंडर है, जस्ट आगे में हम इसका यूज करते हैं एक तरह का भाल प्लेट का। ये जो नजर आ रही है इसको भाल प्लेट बोलेंगे और इसकी जस्ट आगे हम यूज करते हैं एक तरह का पोर्ट प्लेट का। और जो भाल प्लेट है इसको अगर फ्रंट व्यू से देखिएगा तो आपके सामने कुछ ऐसा सर्कुलर डिश नजर आएगी, ठीक है ये। और यहाँ पे स्लोट कटे होते हैं गोल गोल, ठीक है, जो ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो भाल्व का जैसा वर्किंग करते हैं, मीन्स एक तरह बंद और ओपन होते रहते हैं, ठीक है। और ये जो नजर आ रही है आपके सामने एक तरह का पोर्ट प्लेट इसे कहते हैं। मीन्स कहने का मतलब इसमें दो गो पोर्ट बने होते हैं। ये जो नजर आ रही है इसको एक तरह का इनलेट पोर्ट कहते हैं, यहाँ से सहयोग से लिक्विड को सक करता है और कुछ ऐसा ये हाफ सर्किल जैसा होती है, ठीक है। अब जस्ट आगे में हमें एक आउटलेट पोर्ट का यूज किया जाता है, ठीक है। अगर इसको हम लोग साइड व्यू से देखेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा नजर आएगा ये पोर्ट, ठीक है। तो ये तो इनलेट पोर्ट हो जाती है, ये हमारा आउटलेट पोर्ट हो जाती है, ठीक है। और फ्रंट व्यू से कुछ ऐसा सर्कुलर डिस्क जैसा होती है और इसके जस्ट आगे में हमारा भाल प्लेट के ऊपर लगी होती है, भाल प्लेट हमारा जस्ट रोटेटिंग सिलेंडर के ब्लॉक के ऊपर लगा होता है, ठीक है। अब क्या होती है, फाइनली हम इसको यहाँ पर अटैचमेंट कर देती है जो ड्राइव शाफ्ट को यहाँ पे कपलिंग के सहयोग से हमारा एक इलेक्ट्रिकल मोटर का यूज कर जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक तरह मोटर का यूज करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसकी पूरी कंस्ट्रक्शन हो जाती है। चलिए अब समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में। आखिर में हमारा swash plate axial piston pump कैसे वर्क करता है, एक जगह दूसरे जगह किस तरह से कोई यहाँ फ्लूइड या लिक्विड को किस तरह से आगे की ओर यहाँ ट्रांसफर करता है। देखिए सबसे पहले क्या होती है, जैसे यहाँ पर ये मोटर है, मोटर को जैसे ही करते हैं ऑन, तो मोटर जैसे ही ऑन होता है तो इसके साथ रोटेशन करने लगती है और कपलिंग को यहाँ पर अटैचमेंट की जाती है हमारे ड्राइव शाफ्ट के साथ, तो ये भी यहाँ पर रोटेशन करेगी और रोटेशन जब करेगी तो हमारा आगे की ओर जो रोटेटिंग सिलेंडर ब्लॉक को भी रोटेशन कराएगी। ये जब रोटेटिंग यहाँ पे हमारा सिलेंडर ब्लॉक यहाँ रोटेशन करेगी, पिस्टन यहाँ वर्क करता है, मीन जब यहाँ पे क्या काम करती है, जैसे कि हमारा ये जो नजर आ रही है आपके सामने रोटेटिंग सिलेंडर, जैसे ही यहाँ पे 180 डिग्री रोटेशन करती है, पिस्टन यहाँ पर राइट से लेफ्ट की ओर आएगी और ये जो नजर आ रही है स्वेप प्लेट पर रोटेशन करती है हमारा यहाँ पे पिस्टन, ठीक है। तो यहाँ पे राइट से लेफ्ट की ओर आएगी तो यहाँ पे जितनी भी लिक्विड है उसे अंदर की ओर सक कर लेगी, मीन्स अंदर में वैक्यूम क्रिएट होगी और सक्शन पैदा होने के बाद यहाँ पे जो भी लिक्विड है उसे सक कर लेगी, ठीक है। सक करने के बाद ये सिलेंडर जस्ट यहाँ पे ये जो नजर आ रही है स्वेप प्लेट पे यहाँ पे रोटेशन करते हुए नीचे की ओर आएगी। जैसे नीचे को आएगी तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो नजर आ रही है उसकी पिस्टन रड वापस हमारा पिस्टन साथ जो कनेक्ट है उसको यहाँ पे लेफ्ट से राइट की ओर यहाँ पुश करेगी। पुश करने से क्या होगी कि जो भी सक की हुई जो लिक्विड है उसे वापस निकाल देगी, आउटलेट पोर्ट के सहयोग से डिस्चार्ज कर देगी, ठीक है। और उससे हमारा जो ये सिलेंडर ब्लॉक है वापस 180 डिग्री रोटेशन करेगा, ठीक है। तो कंटिन्यू यहाँ पर 360 डिग्री पर रोटेशन करती रहती है, यहाँ पर सक करती है और यहाँ पर डिस्चार्ज करते रहती है, ठीक है। तो इस तरह से swash plate axial piston pump यहाँ वर्क करता है और इस तरह से पूरी यहाँ रोटेशन करती रहती है सिलेंडर ब्लॉक और इस तरह से रेसिप्रोकेट करती है हमें हमारा पिस्टन। तो जैसे यहाँ रोटेशन करती है तो सक करती है, यहाँ पर डिस्चार्ज कर देती है, ठीक है। और वो कंटिन्यू रोटेशन करती रहती है और उसमें हमारा स्वेप प्लेट यहाँ पे रोटेशन नहीं करता है, ये सिर्फ अपने जगह पर स्थिर रहता है। इसके ऊपर हमारा पिस्टन इसके ऊपर सिर्फ ऐसे ऐसे रोटेशन करती है और यहाँ पर सक करती है और यहाँ पे डिस्चार्ज करती है, मीन्स रेसिप्रोकेट करती रहती है कंटिन्यू, ठीक है। और ये जितनी भी यहाँ प्रक्रिया होती है हमारा ये मेन जो शाफ्ट है इसकी जस्ट पैरेलल में होती है, ठीक है। इसी कारण इसे एक तरह का Straight axial piston pump भी कहते हैं, ठीक है। अगर ये बेंड ही होती है, ये शाफ्ट इसकी बेंड होती है और पिस्टन यहाँ पर बेंड वर्क करती है, तो उसे एक तरह का मतलब बेंड एक्सिस piston pump कहते हैं, ठीक है। मुझे आशा है कि आपको swash plate axial piston के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा कैसे वर्किंग करता है। तो वीडियो देखने का thank you. Channel में नए आए हुए हैं तो चैनल को जरूर कर लीजिए सब्सक्राइब और हो सकता है वीडियो कर दीजिए लाइक। धन्यवाद।